नमस्कार। detox diets क्या होता है इसके बारे में आज बात करते हैं। मैं न्यूट्रिशनिस्ट अमिता आपको हमेशा ऐसे हेल्पफुल वीडियोस न्यूट्रिशन और हेल्थ के बारे में बताती हूँ और काफ़ी लोगों ने आपने हमें मैसेज किया कि detox diet क्या होता है उसके बारे में बताइए। तो आज समझते हैं कि detox diets काम के होते हैं या नहीं। आप में से काफ़ियों ने ऐसे कुछ जूस क्लेंजेस जिसे कहते हैं कि detox diet का आ, कुछ काफ़ी अलग अलग तरीके के detox diets आते हैं और बहुत लोग उसको वेट लॉस के लिए भी करते हैं या ऐसे बहुत ज़्यादा अगर इंडल्जेंट खाना हो गया हो, बहुत पार्टिंग हो गई हो तो भी कहते हैं कि no I am on a detox, तो अब मैं detox कर रही हूँ या मैं detox कर रहा हूँ। तो आज देखते हैं कि ये detox diets जो है ये कैस किस प्रकार के होते हैं और उससे कुछ बेनिफिट्स होते हैं या नहीं। detox diet अगर आप वेट लॉस के लिए कर रहे हैं तो detox diet किस टाइप का हो सकता है कि आप सिर्फ फ्रूट जूसेस पी रहे हैं या वेजिटेबल जूसेस पी रहे हैं या आप जैसे ग्रीन टी पी रहे हैं या सिर्फ सैलड्स खा रहे हैं। तो अगर आप लार्जली देखें तो ज़्यादातर detox diets में उन एक तो नींबू खाने को बोलते हैं, फिर फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स पे ज़्यादा ज़ोर होता है and in a raw format कि आप उसको जूस फॉर्म में खाइए या आप उसको जैसे एज अ सैलड खाइए या जस्ट स्टीम्ड वेजिटेबल्स के तौर पे खाइए। तो the focus is also on fruits and vegetables. काफ़ी लोग ग्रीन टी का भी इस्तेमाल करते हैं तो which is again high in antioxidants. And another thing जो काफ़ी ज़्यादा detox diets में देखा जाता है वो है वाटर। तो काफ़ी लोग जो होते हैं कि सिर्फ पानी पीकर और एक ही बार खा के, या आ, कुछ फॉर्म्स ऑफ detox diet जो होते हैं उसमें थोड़े से प्रोबायोटिक्स भी ऐड कर देते हैं क्योंकि प्रोबायोटिक्स जो है वो आपके डाइजेशन को सही बनाने में मदद करते हैं। तो अब आज समझते हैं कि detox diet आपको करना ज़रूरी है क्या। अगर आप वेट लॉस के लिए detox diet कर रहे हैं तो मैं मेरी बात मान लीजिए, it is a waste of time. क्यों ये बताती हूँ मैं, ये नहीं, I am not trying to discourage you from being healthy. बहुत अच्छी बात है कि अगर आपको आपके हेल्थ के बारे में आप सोच रहे हैं और आप कुछ हेल्दी खाने की कोशिश कर रहे हैं, I really appreciate that. पर अगर आप detox diet या जैसे सिर्फ जूसेस पी के या ये जो क्लेंसेस होते हैं, जूस क्लेंस जिसे कहते हैं कि तीन दिन हमने सिर्फ फ्रूट जूसेस या फ्रूट एंड वेजिटेबल जूस पिया, और ये अगर आप वेट लॉस के लिए कर रहे हैं तो वो एक एक्चुअली वेस्ट ऑफ टाइम है, क्योंकि वेट लॉस के लिए जो भी आप detox करते हैं तो उससे सिर्फ आपका जो ग्लाइकोजन स्टोर्स होता है, मतलब लिवर में जो कार्ब स्टोरेज होता है वो, आपके शरीर का में जो पानी होता है वो, और आपके गट में जो भी बल्क होता है वो, लाइक पेट में जो भी ज़्यादा बल्क होता है, फॉर्म जो होता है वो निकल जाता है बस। तो अगर आपको वेइंग स्केल पे आप जब अपना वज़न चेक करेंगे तो थोड़ा सा वज़न कम दिखा भी तो भी वो फैट लॉस नहीं होता है। तो जैसे ही आप नॉर्मल खाना कुछ भी सादा सिंपल सात्विक खाना भी अगर खाएँगे, जैसे ही आप वो शुरू कर देंगे इमीडिएटली आपका वज़न बढ़ जाएगा। तो इसलिए वेट लॉस के लिए जो detox diets करते हैं उनको मैं एक बस एक कॉशन करना चाहूँगी कि ऐसा ना कीजिए। इंस्टेड आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको वेट लॉस करना है और उसके लिए आप detox करना चाहते हैं तो detox का मतलब क्या है कि अपने शरीर में से या अपने लाइफस्टाइल में से जो भी टॉक्सिक है, जो आपको नुकसान कर सकते हैं, ऐसे जो कंपोनेंट्स होते हैं उसको हटाने हैं। तो अगर आपको detox करना है तो अल्कोहल detox बहुत अच्छी बात है, आप अल्कोहल बंद कर दीजिए। अगर आप स्मोक करते हैं तो स्मोकिंग बंद कर दीजिए। या अगर आप जैसे प्रोसेस फूड्स बहुत ज़्यादा खाते हैं या बाहर से खाना बहुत ऑर्डर करते हैं तो कुछ like you know start eating at home, ये भी एक तरह का detox ही हो सकता है। अनदर थिंग जो आप बिल्कुल अच्छे से detox कर सकते हैं जिस बात का, वो है कि हाइड्रोजनेटेड वेजिटेबल ऑयल या पाम ऑयल जो हमारे प्रोसेस्ड फूड्स में मिलता है या बाहर का जो खाना होता है वो काफ़ी बार उसमें तला हुआ होता है, वो जो किसी के भी सेहत के लिए बिल्कुल भी इतना सा भी अच्छा नहीं है, तो उससे detox कर लीजिए। तो अगर आप ये कुछ चीज़ें भी कर लेंगे ना तो, और इवन वाइट शुगर, अगर आप ये पाँच छः चीज़ें भी अगर कर लेंगे तो भी ऑटोमेटिक आपका वज़न कम हो जाएगा। तो वेट लॉस के लिए हफ्ता भर या चार दिन या पाँच दिन सिर्फ फ्रूट और वेजिटेबल जूसेस पीकर अगर आपका वज़न कम करने की कोशिश में है आप, तो वो टेम्पररी वेट लॉस होता है। It is not a long lasting solution. और उसका दूस, दूसरा साइड इफ़ेक्ट या ड्रॉबैक ये होता है कि काफ़ी बार जैसे अगर आप आप अचानक से जैसे detox diet पे चले गए या सिर्फ जूसेस पी रहे हैं तो आप जैसे आपको you will feel weak, dizziness, कुछ लोगों को बहुत हेडेक्स भी हो जाते हैं। काफ़ी अगर आप बहुत ज़्यादा प्रमाण में अगर सेलरी, बीटरूट, केल, स्पिनच ऐसे वाले जूसेस अगर आप पी रहे हैं तो वो उसमें नाइट्रेट्स भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं जिससे काफ़ी हेडेक्स हो जाते हैं। तो and you it really impacts your health. एक और बात ये भी होती है कि अगर आपको सिर्फ फ्रूट जूस या वेजिटेबल जूस का क्लेंस जिसे कहते हैं या detox diets अगर जूसेस पी के ही करने हैं तो उसका जो कॉस्ट होता है, या अगर आप बाहर से भी जूसेस मंगा रहे हैं या खुद जूस बना रहे हैं, the cost is also very high. तो आपका रोज़ का खाना जो है उसके कंपैरिजन में आप कम से कम चार गुना ज़्यादा पैसे खर्च करेंगे फॉर अ टेम्पररी सोल्यूशन, क्योंकि ये सोल्यूशन जो होता है वो लॉन्ग लास्टिंग बिल्कुल नहीं होता है। तो If you ask me detox अगर आपको करना ही है तो एक परमानेंट तौर पे उसको देखिए कि ये नहीं कह रही हूँ कि आपको परमानेंटली सिर्फ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल वेजिटेबल के जूसेस ही पीने, बिल्कुल नहीं, पर लुक एट द टॉक्सिन, उसका detox डिटॉक्सिफिकेशन का सही मायने में अर्थ क्या होता है कि आपके दिनचर्या में, आपके पूरे लाइफस्टाइल में जो भी आपको नुकसानकारक जो कंपोनेंट्स है, एलिमेंट्स है, जो आपके लाइफस्टाइल में आप आपको हेल्दी होने से रोक रहे हैं, उनको आप हटा दीजिए। शुरुआत कीजिए कुछ दिन उनको हटाने हटाकर, जैसे एक हफ्ता you can go without watching TV, या एक हफ्ता you can one week you can go कि आप um, बिल्कुल अल्कोहल नहीं पियेंगे, और उसके बाद आप धीरे धीरे उसका जो लाइक से क्वांटिटी है, मतलब नंबर ऑफ डेज है, वो बढ़ा सकते हैं। तो uh, ऐसा इस तरह का detox अगर आप करेंगे तो आपको सच में परमानेंट सोल्यूशंस मिलेंगे, ना कि आप तीन दिन सिर्फ जूस पी के आपको जैसे you know like से कुछ क्लेंजिंग हो गया। पर हाँ, जैसे um, आपको अगर आप रोज़ uh, आपके दिन की शुरुआत कोई अच्छे ग्रीन uh, से ग्रीन फ्रूट या वेजिटेबल या जूस के साथ करना भी चाह रहे हैं तो उसमें कोई नुकसान नहीं है। पर हाँ, ये होगा कि बिल्कुल पूरा खाना छोड़कर अगर आप सिर्फ यही पी रहे हैं तो you will feel weak and dizzy, और weight loss के लिए इस तरह से आपका वेट परमानेंटली जाएगा नहीं, तो इस बात का ध्यान रखिए। तो आज मैं न्यूट्रिशनिस्ट अमिता, मैंने आपको बताया कि detox diet क्या होता है। detox में ज़्यादातर फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स पे ही भार दिया जाता है, वो हमें जो हमें नॉर्मली भी ज़्यादा खाने चाहिए, ये नहीं कि जब हम detox diet कर रहे हो। और एक एक और बात ये हो जाती है कि जब हम सिर्फ तीन दिन फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ही खा रहे हैं या उसके जूसेस ही पी रहे हैं, उसके बाद जब हम जैसे चार पाँच दिन बाद दोस्त आ गए या दोस्तों को मिले और फिर खाना शुरू कर देते हैं, तब हम बहुत ज़्यादा खाते हैं क्योंकि हमें भूख इतनी लगी हुई होती है। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखें कि जो भी आप चेंजेस करें वो आप धीरे धीरे like you know think just as one day better, eat getting better by one thing each day, ऐसे भी आप करेंगे तो it is going to last you for a long time और आपकी सच में तबीयत ठीक होने में, आपकी सेहत ज़्यादा अच्छी होने में मदद होगी। मेरे न्यूट्रिशन प्रोग्राम्स अगर आपको ज्वाइन करने हैं तो अमिता गद्रे डॉट कॉम पर जाके हमारा संपर्क कर सकते हैं और यूट्यूब पर मेरे सारे वीडियोस अवेलेबल है। यूट्यूब पर चैनल है अमिताज होलिस्टिक न्यूट्रिशन और इंस्टाग्राम पर मेरा हैंडल है एट अमिता गद्रे, तो वहाँ भी ज्वाइन करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।